हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। मैं शारिका और ये ब्लॉग है मंडे का और अभी सुबह के बज रहे हैं साढ़े नौ। हस्बैंड ऑफिस जा चुके हैं और उसके बाद मेरा घर का रूटीन अभी स्टार्ट हो रहा है। तो ये जो बेडशीट है ये मैं कल शाम को वॉश करी थी, तो ये मैं अभी अभी बाहर से लेके आई हूँ। तो ये सबको फोल्ड करना है। इकट्ठे मैंने दो तीन बेडशीट को वॉश किया था, इसलिए वॉश करना पड़ा था क्योंकि हॉल में हमारे एसी लगी ना, तो उस टाइम पे हमने सोफ़ों को इसी से ढक रखी थी, तो इस पर पूरा डस्ट से भर गया था। तो ये बिना वॉश किए फिर ऐसे रख नहीं सकती, क्योंकि अगर हम बेडशीट को वॉश करके रखते हैं ना तो बाद में हमारे ही काम आता है। अगर कहीं भी बिछाना है या फिर बेडशीट ही चेंज करना है, साफ़ सुथरा रहता है तो हम ईज़िली कहीं भी इसको बिछा सकते हैं, और गंदा रहता है तो हम गंदा बेडशीट रख भी नहीं सकते। तो इसीलिए इकट्ठे मैंने सारे बेडशीट को वॉश कर दिए थे, जो भी जो भी चीज़ें गंदी हुई थी तो बस उसको मैं अभी फोल्ड कर ले रही हूँ। और सुबह का ऑलमोस्ट आधा से अधिक काम हो चुका था ब्रेकफास्ट वगैरह बनाने का, तो वो सब मुझे काम आज करना नहीं है क्योंकि वो मैंने शूट किया नहीं सुबह का। तो बस यहाँ इसको मैंने फ़ोल्ड करके, और जो पीछे आप कबर्ड देख रहे हो ना इस रूम में, इसी रूम में इसी कबर्ड में मैं बेडशीट रखा करती हूँ। जितने भी बेडशीट होते हैं सब मैं यहीं पे रखा करती हूँ। उसके बाद थोड़ा सा मैं बेड वगैरह सब ठीक कर ले रही हूँ क्योंकि ये सुबह सुबह ऐसे ही पड़ा हुआ है एंड ये हो गया है उसके बाद का टाइम। और मैं अभी जा रही हूँ प्रेस करने के लिए क्योंकि मुझे कुछ कुर्तियाँ प्रेस करनी थी, तो ये सारी कुर्तियाँ मैं अभी प्रेस करूँगी। तो बेडशीट के के ऊपर मैंने एक और बेडशीट बिछा दिया है जिसको मैंने चार फोल्ड में कर लिया है। और उसके बाद प्रेस भी मैं इधर ही लगा ली हूँ क्योंकि बैठे बैठे आराम से मैं प्रेस कर लूँगी अपनी कुर्तियाँ। तो कुछ कुर्तियाँ और भी थी जो मैंने प्रेस कर लिए हैं, बट ये वाला फिर से मुझे प्रेस करना था। ये सारे भी वॉश करके काफ़ी टाइम से रखे हुए थे, मैं कर नहीं पा रही थी, तो आज मैं सोची कि चलो आज बैठे बैठे कर लेते हैं। और हस्बैंड चले जाते हैं ऑफिस, उसके बाद तो टाइम ही टाइम रहता है, क्योंकि वो जब घर पे रहते हैं तो काम नहीं भी रहता है ना, फिर भी चार काम दिखते रहते हैं। तो बस ये नहीं रहते हैं तो कोई भी काम नहीं दिखता है। तो ये सारा काम मैं इनके जाने के बाद ही निपटाती हूँ अपना, और यही मेरा रूटीन है। इनके जाने के बाद क्या क्या करती हूँ वो आज मैं वीडियो में शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कुर्ती मैं अच्छे से प्रेस कर ली और इसी तरीके से मैं कुर्तियों को फोल्ड किया करती हूँ, आप देख सकते हो। और ऐसे अगर आप फोल्ड करते हो ना तो बहुत ही ईजिली, अगर आप कहीं ट्रैवल कर रहे हो या फिर आप अपने अलमारी में रख रहे हो तो बहुत ही ईजिली बहुत सारी कुर्तियाँ आपकी आ जाएंगी। देन ये कुर्ती उसको मैंने फ़ोल्ड कर लिया है और उसके बाद ये भी कुर्ती को मैं अभी प्रेस कर लूँगी। तो ये थोड़ा सा डर लगता है मुझे प्रेस करने में क्योंकि इस पर जो प्रिंट दिया हुआ है ये थोड़ा सा डिफरेंट है, तो ऐसा लगता है कि चिपक ना जाए, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं, ये चिपकता नहीं है। तो इसको भी मैंने प्रेस कर लिया है। देन अभी थर्ड कुर्ती मैं प्रेस कर रही हूँ। तो ये सारी कुर्तियाँ मेरी नई नई हैं, घर में मैं इसको नहीं डालती हूँ, कहीं मैं बाहर ही पहन के जाती हूँ। तो आजकल मैं सारे कपड़े सोचती हूँ कि मैं खुद ही प्रेस कर लिया करूँ। प्रेस कप, मेरे कपड़े हो चुके हैं, देन ये प्रेस को मैंने साइड में रख लिया है, और क्योंकि बेड पे रखूँगी और स्पर्श अभी टच वच कर देगा तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगी, तो इसी वजह से मैंने उसको नीचे रखा है। और उसके बाद ये पीछे आंगन में मैं कपड़े डाल रखी थी, और आजकल ना धूप में कपड़े डालने का मन नहीं करता है, या तो मैं शाम के टाइम कपड़े बाहर डाल देती हूँ या फिर ये आंगन में ही डाल देती हूँ, तो ईज़िली सूख जाते हैं।
तो ये सारे कपड़े ना एक बार वॉश हो चुके हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बेडशीट था और कुछ स्पर्श के कपड़े हैं, कुछ मेरे कपड़े हैं। तो ये सारी मैं पीछे ही डाल दे रही हूँ क्योंकि बाहर डालने का ना आजकल मेरा बिल्कुल भी इरादा नहीं रहता है, क्योंकि कपड़े के कलर भी बहुत ही फेड हो जाते हैं धूप से और अंदर डाल दो तो ईजिली सूख भी जाते हैं, आराम से यहाँ से उठा के रख दो। सर्दियों में तो खैर डालना पड़ता है क्योंकि कपड़े से स्मेल आने लगती है, बट गर्मियों में ऐसे कुछ ना स्मेल वगैरह नहीं आती है, तो बस इसीलिए मैं इधर ही डालती हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैं जो कपड़े उठाई थी वो यहाँ पे बेड पे रखा हुआ है, तो इसको मैं ले जाके भी दूसरे रूम में रखूँगी। और जो बेडशीट मैंने बिछा के ना प्रेस किया था उस बेडशीट को भी मैंने फोल्ड करके कबर्ड में डाल दिया है। और ये कुर्तियाँ भी लेके जा रही हूँ जहाँ मुझे रखना है अपने अलमारी में, उसको मैंने रख दिया। देन अभी किचन में आ चुकी हूँ और किचन में थोड़े बहुत जो काम दिख रहे थे मुझे वो करो। वैसे आप काम करने जाओ ना तो आपको हज़ारों काम दिख जाएंगे, लेकिन अगर हस्बैंड लोग रहते हैं ना तो काम भी थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ जाता है। ऐसा आप लोग के साथ होता है कि नहीं, आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। देन यहाँ पे मैं एक एप्पल निकाली हूँ, खीरा निकाली हूँ, ये सारी चीज़ें ना मैं बाहर निकाल के रख ली हूँ और क्योंकि वो नॉर्मल हो जाएगा तो अभी हम लोग बैठ के खाएंगे इसको। तो एप्पल को मैं छील रही थी, उसमें से साइड साइड में ना मुझे ख़राब दिख रहा था तो उसके छिलके निकालने पड़ते हैं। अगर साइड में मुझे कहीं भी ख़राब दिखता है तो मैं इसी तरीके से छिलके निकाल लेती हूँ। और स्पर्श के लिए भी लेके आई थी, मैं खुद के लिए भी लेके आई थी। तो स्पर्श तो ज़्यादातर एप्पल खाता है, वो खीरा खाता ही नहीं है। खीरा जब भी खाऊंगी मैं खाऊंगी या फिर मेरे हस्बैंड खाएंगे। और आज मैं सुबह सुबह ना डस्टबिन को धो के, दोनों डस्टबिन, बड़ा वाला और जो किचन का डस्टबिन है, दोनों मैंने बाहर रखा था, तो ये भी सूख चुका है। तो इसको मैं बाहर ला के और किचन वाला किचन में रखूँगी और ये पीछे आंगन में रख दूँगी जो बड़ा वाला है, क्योंकि जब भी कूड़ा वाले भैया आते हैं तो पीछे चले जाके बड़े वाले को ही लेके जाती हूँ, छोटे वाले को उसमें पलट देती हूँ। और यहाँ ना स्पर्श ने कैमरा बंद कर दिया था। देन अभी किचन में आ चुकी हूँ और जो भी चीज़ें मुझे यहाँ से हटानी है वो सारी चीज़ें मैं इस पॉलीथीन में डालते जा रही हूँ और जो बर्तन है उसको मैं अभी सिंक में डालते जा रही हूँ। तो ये सारे बर्तन इकट्ठे वॉश होंगे, अभी थोड़ा थोड़ा मैं वॉश करूँगी नहीं। एंड उसके बाद यहाँ पे एक आध जो बर्तन थे वो, और मैं अभी फ़ोन पे बातें करने लगी थी क्योंकि एक मेरी फ्रेंड का फ़ोन आ गया था, तो वही मैं बातें कर रही थी। और उसके बाद मैं अपना काम भी किचन का करते जा रही थी। और कहीं भी आप बात करो ना, अगर आप काम कर रहे हो, अगर आपको कहीं भी फ़ोन लगाना है तो आप काम करते करते फ़ोन लगा लो, आपका काम भी हो जाएगा और जिससे भी बात करनी है ना उससे बातें भी हो जाती हैं। तो बस यहाँ पे एक आध प्लेट है तो उसको मैं वॉश कर ले रही हूँ। और मिल्क मैंने अभी गर्म कर दिया था, देख सकते हैं गैस पे वो रखा हुआ है। और मैं अभी किचन की लाइट ऑन नहीं कर रही हूँ, बस किचन के बाहर हॉल की जो लाइट है ना वही ऑन है, तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे लाइटिंग में कमी दिखेगी। देन काउंटर टॉप पे भी थोड़ा सा गंदा था तो इसको मैं भी अभी पोंछ दे रही हूँ। और ज़्यादा मैं इस टाइम पे नॉर्मली अगर पोंछती हूँ ना तो मैं कपड़े को गीला करके पोंछती हूँ, अगर ज़्यादा गंदा होता है तभी मुझे स्क्रबिंग वगैरह करनी होती है। देन यहाँ पे मैं हॉल में आ गई हूँ और ये शू स्टैंड पे भी ना थोड़ा सा मुझे गंदा दिख रहा था, तो मैं सोच रही थी इसको साफ़ करूँ ना करूँ। और यहाँ पे स्लीपर वगैरह थे तो वो इधर उधर फैले हुए थे, तो उसको मैंने सबसे पहले सही किया, स्लीपर आराम से लाइन से रखी। और यहाँ पे वाइट सा पता नहीं क्या गिर गया था, समझ नहीं आ रहा था। तो जब भी आंखों के सामने ये सारी चीज़ें आती हैं मैं तो साफ़ सफाई कर दिया करती हूँ, अगर नहीं दिखता है तो वो अलग बात है। उसके बाद यहाँ पे जो आ, ये लगा हुआ है शो पीस, मैंने कुछ यहाँ पे लगा रखा है, तो यहाँ कुछ चीज़ें रखी हुई हैं जैसे कॉफ़ी मग यूट्यूब वाला है, इनके कुछ ऑफिस के अवार्ड वगैरह हैं, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे रखी हुई है। तो ये इस पर भी ना काफ़ी डस्ट दिख रहा था, क्योंकि मैं बताई थी ना कि एसी लगाना तो पूरा धूल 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 हो गया था। तो बस इसको मैं साफ़ कर ले रही हूँ अभी, जितना भी मुझे दिख रहा था, हो पा रहा था, उतना मैं कर रही हूँ। और अभी स्पर्श की स्कूल से आया था तो उसका बैग वगैरह ऐसे ही था, तो मैं बैग से लंच बॉक्स वगैरह निकाल ले रही हूँ और इसको ले जाऊँगी किचन में रख दूँगी। एंड उसके बाद यहाँ पे किचन में अभी मैं वॉश नहीं करूँगी, देखती हूँ वॉश करना है कि नहीं करना है। वैसे लंच बॉक्स वगैरह मैं एक ही साथ इकट्ठे इनके भी आ जाते हैं ना, तभी मैं सोचती हूँ ना कि एक ही साथ वॉश कर दूँगी। तो गाइज़ ये ब्लॉग कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताना। तो बस इसके में जो सब्जी एक्स्ट्रा बची है ना उसको मैं रख दे रही हूँ। मिलती हूँ आप लोग के साथ नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye, take care, love you all. Channel को सब्सक्राइब।